गुरुगणेशाभ्याम नमः। हमने देखा कि पंचाक्षर मंत्र सिर्फ नमः शिवाय है। ओमकार उसके प्रारंभ में लगाया जाता है। ये एक विशेष विधि है जो तपस्वियों के लिए है। जिन लोगों में प्रधानतया सत्वगुण है वे नमः शिवाय ऐसे जप कर सकते हैं। सामान्य लोगों के लिए शिवाय नमः यही बताया है शिवपुराण में, शिवाय नमः। ध्यान में रखें, व्यास जी ने जितने पुराण लिखे वे सब सामान्य लोगों के लिए हैं। उनके अंदर जितने प्रकार की साधनाएं, अनुष्ठान, ज्ञान बताए गए हैं, ये सब सामान्य लोगों की भलाई के लिए है। सामान्य लोगों का यहाँ अर्थ है जिन्होंने वेदों का अध्ययन नहीं किया हो। इसके आगे शिवपुराण में जप संख्या बताते हैं। कम से कम अक्षर लक्ष्य जप, पांच लाख जप, इससे शिव पद की प्राप्ति होती है। एक करोड़ बार जप किया तो ब्रह्मदेव के समान बन जाओगे। पंचाक्षर मंत्र शिवाय नमः या नमः शिवाय। दो करोड़ बार जाप करने से विष्णु के समान बन जाओगे। तीन करोड़ बार जाप करने से रुद्र के समान, चार करोड़ जाप करने से महेश के समान, पांच करोड़ जाप करने से साक्षात सदाशिव के समान। किसी भी अभीष्ट कार्य की सिद्धि के लिए दिन में हजार बार जाप, हजार दिनों के लिए कुल मिलाकर दस लाख जाप। प्रतिदिन सात्विक लोगों को भोजन भी कराना है। जिनको गायत्री मंत्र का उपदेश है और अधिकार प्राप्त है ब्रह्मोपदेश द्वारा, दीक्षा द्वारा, वे प्रतिदिन हजार बार गायत्री मंत्र का जाप करके भी शिवपद को प्राप्त कर सकते हैं। क्रमानुसार वेद पारायण करने से, जैसे कोई कृष्ण यजुर्वेद के अध्येता हो, वो प्रतिदिन एक प्रश्न का पारायण करें, इससे भी शिवपद की प्राप्ति होती है। या किसी एक सूक्त को लेकर, अष्टाध्यायी, रुद्र सूक्त, पुरुष सूक्त, किसी एक सूक्त को लेकर उसका अनुष्ठान करें, दस हजार जाप, इससे भी शिवपद की प्राप्ति होती है। वैदिक सूक्तों के लिए प्रायशः आयुत यानी दस हजार बार जाप बताया गया है। शिव पद की प्राप्ति के और भी विकल्प हैं। शिव मंदिर में बगीचा लगाओ, अपने ही प्रयत्न से उसको अच्छे से रखो, या माली को लगाकर कराओ, उसके लिए खर्च करो, इससे शिवपद की प्राप्ति होती है। शिव मंदिर में स्वयं झाड़ू पोछा लगाओ या लगाने के लिए सुविधा करो, खर्चा करो, इससे भी शिवपद की प्राप्ति होती है। काशी में आमरण निवास करो। भगवान के काशी, रामेश्वरम जैसे पुण्य क्षेत्र के हर कुआं, बावड़ी, इनको कहते हैं शिवगंगा। इनमें प्रतिदिन स्नान करने से शिवपद की प्राप्ति होती है। वहां रहोगे तो उन्हीं में स्नान करोगे ना। अपने किसी भी संबंधी का अगर शिव क्षेत्र में दाह, दशाह, सपंटीकरण, श्राद्ध आदि करने से सारे दुरितों से मुक्ति और शिवपद की प्राप्ति होती है।
बीच बीच में जाकर किसी भी शिव क्षेत्र में जाकर सात, पांच, तीन या एक रात निवास करो। जैसे जैसे करते जाओगे धीरे धीरे शिव पद की ओर बढ़ते रहोगे। कितना ललित और सरल विकल्प है देखो। या केवल सदाचार का पालन करो, अच्छे से समझो सदाचार क्या है। बहुत लोगों को मालूम भी नहीं होगा कि सदाचार क्या है। निष्काम भावना से किया हुआ कर्म, सारा कर्म शिव पद को प्राप्त करा लेता है। दिन के समय को तीन विभाग करो। इसमें पहला विभाग शास्त्रोक्त कर्मों के लिए है, पूजा, जाप, अतिथि की सेवा, प्रकृति की सेवा। दूसरा विभाग अपनी जीविका कमाने के लिए। तीसरा, दिन में जो भी भूल चूक हुई हो उसकी शांति अनुष्ठान के लिए। रात में जो चार प्रहर हैं उनमें से जो बीच के दो प्रहर, ये शिव पूजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही अधिक फलदायक है। ऐसे कई महान विकल्प हैं शिव जी को प्रसन्न करने और उनके पद को पाने। इनमें से किसी को भी चुनकर भगवान की सेवा करो, भोलेनाथ अवश्य ही कृपा करेंगे। शिवाय नमः।
यज्ञो हि श्रेष्ठतमम् कर्म।